Hello everyone, आज हम बात करेंगे Q400, क्यूबो के केयर प्रियूसाइब मैंने इसे almost एक महिना यूस किया है और उसके बाद मैं आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ इसके features और इसके review सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि बहुत compact है देखने में अच्छा है, stylish है इसके यहाँ उपर physical buttons है और इसके app पे सारे features मौझूद है मैं इस वीडियो में overlay में app का screen डाल दोगा जिसे कि आप देख सकें कि इसका app कैसा है प्लस आप ये भी देख सकें कि एक 500 AQI room में ये कितनी जल्दी उसको breathable बना सेंगा अब कुछ बात है आपको समझनी पड़ेंगी अगर आप मेरी तरह first time user है ठीक है तो सबसे पहली बात मैंने एक दिन bedroom में इसे लगा रखा है और मैं kitchen में खाना बना रहा था और मैं चिमनी और exhaust on करना बूल गया मैं जैसे ही room पे वापस गया तो मैंने देखा यह full power पे चल रहा है तो मैं है रान हो गया क्यों है फिर मैंने जब research किया तो पता चला तो kitchen के particles भी यह read करता है और यह फिर अपने आप को adjust करता है तो यह इतना sensitive है ठीक है second सबसे बड़ी बात है इसके उपर fan है और यह आगे और तीछे से suction करता है तो आपको इसे दिवाल से almost एक फुट दूरी पे रख इसका app बहुत useful है इसमें आप fresh filter भी order कर से इसका filter bottom से खुलता है मैंने जब unboxing video डाला होगा उसमें आप देख सकते हैं कि आप filter कैसे जाराते है इसके उपर एक sticker लगावा आता है जो कहता है कि filter का आप polyphen उतार के इसे अंबर लग तो obviously first time on करने से पहले फिल्टर को बहार निकाले इसका cover अटाए और फिर लग इसकी सबसे अच्छी बात है कि आप दोनों तरह किसे से use कर सकते हैं मैं चाहूं तो मैं यहां से इसको switch on कर सकता हूं और मैं चाहूं तो मैं app से भी कर सकता हूं मैं इसे preferably auto mode में रखता हूं जो मुझे सबसे अच्छा लगता है convenient लगता है आप चाहें तो manually इसकी speed select कर सकते हैं आप चाहें तो इसके AI mode है वो भी beta testing में है आप उसमें भी लगा सकते हैं शायद आपको यह डिखनी रहा हूं डिस्ट्ले में लेकिन यह यह रहा राइट यह बहुत portable है easy to move around है अभी तथ मेरा experience बहुत अच्छा रहा है after all this comes from a very reputable company और यह कोई paid promotion नहीं है hero group का है तो अच्छा ही होगा इसकी सबसे अच्छी बात और यह है कि यह काफी बड़ा area cover करता है इसके price point पे मैंने यह दे 6,900 विया दे इसके सामने एक LED indicator है जो AQI के हिसाब से colors बदलता है red, yellow और orange और green तो आपको visually भी पता चलता रहेगा क्या बढ़ा है और जादा कोई display नहीं है तो रात को इतना loud नहीं है सबसे important बात अगर आप इसे street mode में चला रहे है तो आपको actually पता भी नहीं चलेगा कि यह कितना loud और कितनी आवास कर रहा है मैंने इसे Amazon से खरीदा है मैं लिक टाल दूँगा यह इसका box था तो यह इसके original box में ही आता है और यह काफी secure रहता है मेरी delivery तो 12 गंटे के अंदर-अंदर हो भी भी मैंने रात को order के और सुवे सबसे पहले मेरे पास यह था तो मैं तो कहूंगा डेली में तो इसकी service बहुत quick है अगर आप बेली से बाहर order कर रहे तो अपने service time lines देखी जए कुछ सवाल इनके आए हैं और इनका customer support service और network यह product November में launch हुआ है तो अभी भी नया है तो हमें यह समझना पड़ेगा कि थोड़ा time तो लगे रहे but I am sure कि जिस brand का यह है वो पूरा effort देंगे कि best coverage customers को मिले and इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि यह smart device है तो यह Alexa और Google के साथ भी चलता है मैंने भी pair में किया है लेकिए मैंने test करने के लिए pair किया और यह चलता है और अभी मैं अपने phone के app से use करता हूँ और मुझे सबसे अच्छा यह लगता है कि यह Mac TCV Room से कहीं से भी इसे on-off कर सकता हूँ इसकी settings का दन सकता अब इसकी unboxing करते है यह इस box में आता है क्यूबर के ओही box में Amazon डिलिवर करता है आजकल packaging बचाने के लिए इसके उपर एक holographic tape है जो आप उतारेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यह product पहले से नहीं खोला गया था That is a good security feature अब हम इसको खोलेंगे और इसके अंदर से सबसे पहले निकलेगा इसका user manual हम इस पे बाद में आएंगे और इस board को निकालेंगे तो अंदर से हमें मिलेगा हमारा air purifier इसमें two-pin plug है और इसके साथ cable है तो जल्दी से इसका polythine उतारते हैं और देखते हैं इसके उपर आप देखेगा physical buttons दिख रहे हैं fan दिख रहा है सामने cubo लिखा है और LED indicator है और warning लिखी है और साथ में two-pin plug और wire है अब इस warning पर क्या लिखा है इस warning पर लिखा था कि पहले filter निकाल के उसका cover निकालें और फिरी on करें तो इस तरह से bottom से filter खुलता है anti-clockwise filter एक polythine wrapper में होता है इसको हम निकाल देंगे ये triple layer filter है जो सबसे पहली layer आपको देख रही है वो dust catcher है उसके बाद charcoal और hepa filters आते हैं जो तीनो layers मिलके आपको high quality air देते हैं अंदर से जो आपको ये महीन filter देख रहा है white color का वो hepa filter है जो small particles रोखता है अब हम इस filter को वापस अंदर fit कर देंगे तो फिर से हम इसको उठाएंगे और इसमें filter डाल देंगे जस ऐसे ही drop करेंगे आप और filter चला जाएगा और फिर धकन को set करके clockwise हमाएंगे और ये lock हो जाएगा इतना ही simple arrangement है इसको deal करने का next हम इसके सामने का look देखेंगे सामने खानी com mesh है जो air intake के लिए है और ऐसी ही mesh पीछे भी है ये है इसका user manual जिसमें QR code है आप के लिए आप इससे आप डाउनलोड कर सकते हैं अब इसको on करते हैं फर्स टाइम on होने पे आप देखेंगे इसकी leds multiple colors से cycle करते हैं तीनो आपको colors दिखेंगे green, orange and red और उपर का display on हो जाएगा मेरे साथ ये automatic mode में on हुआ था power button है सारा touch feedback है आप चाहें तो fan speed बदल सकते हैं fan speed बदलने से आवाज बदल जाएगी आपको सनाई देगा significantly जाएगा यहाँ और भी options उपर में मौझूद हैं मैंने फिर से automatic mode पे डाल दिया है देखने में मुझे तो ये काफी sleek and smart लगा और एक foot दूर दिवाल से रखना है जिससे कि ये पीछे से हवा ले सके मैंने इसे on कर रखा है आप देख रहें इसका green indicator on है और यहाँ से ये हवा खीच रहा है अभी ये auto mode में है और मैं चाहिँ तो इसकी fan speed बदल सकता हो मैं आपको अभी वो करके दिखाऊँगा और साथी साथ इसके cooper के panel के सारे controls भी अभी मैं दिखाऊँगा ये काफी interesting in terms of its usage है तो hopefully आपको इसके बारे में जब और दिखाऊँगा तो आपको अच्छा ना लेगा तो आप ये देख रहे हैं ये इसके controls हैं ये इसका panel है और ये इसकी indication LED है जो green, yellow और red में change होती है AQI के साब से अब उपर का touchpad और ये है fan तो अभी ये auto mode में है मैं चाहूँ तो मैं इसकी fan speed बदल सकता हूँ ये one, two, three अब आप three पे आवाज सुन पा रहे होंगे और चाहें तो आप sensei i में भी इसे डाल सकता है और इसका जो Qsense AI है ये auto control करेगा आप इस पर timer भी लगा सकते है one hour, two hours, four hours, eight hours वो भी अहां से लग जाएगा और timer off भी हो जाएगा hopefully आपको ये अच्छा लगाओ इसकी top build ये है काफी अच्छी हवा दे रहा है hopefully आपको इसका review और इसकी unboxing अच्छी लगी होगी मैं try करूँआ की सारे relevant links टाल दू अगर आपको product अच्छा लगाओ तो जरूर जा के check out करिएगा और अगर आपको review के बारे में कुछ कहना हो तो जरूर बताएगा I would love to hear your feedback ये मेरा पहला product review है तो obviously I am not an expert like many many very accomplished reviewers but मुझे personally ये product बहुत अच्छा लगा और मुझे लगा कि मैंने जो struggle किया एक अपने लिए अच्छा air purifier डूडने के लिए आपको वो struggle ना कर Thank you so much hopefully हम फिर बात करेंगे Take care